Netaji Subhash medical college and hospital multi speciality 350 bedded hospital अनुभवी doctors and trained paramedical staff 24 hours emergency services Netaji Subhash medical college and hospital Amhara Bihta Patna.
केंद्र सरकार ने अनलॉक फोर की गाइडलाइन जारी कर दी है। नए निर्देशों में 21 सितंबर से धार्मिक आयोजन में 100 लोगों के शामिल होने की इजाज़त दी है। सरकार ने नई दिल्ली में शर्तों के साथ 7 सितंबर से मेट्रो चलाने को भी मंजूरी दे दी है। स्कूल, कॉलेज अनलॉक फोर में भी 30 सितंबर तक बंद रहेंगे। गृह मंत्रालय की ओर से जारी गाइडलाइंस के मुताबिक 21 सितंबर से सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजन, खेल आदि से जुड़े समारोहों की अनुमति होगी, लेकिन एक छत के नीचे अधिकतम 100 लोगों ही पैच। एक छत के नीचे अधिकतम 100 लोग ही मौजूद रह सकेंगे। हालाँकि ऐसे समारोहों में अनिवार्य रूप से फेस मास्क, शारीरिक दूरी, थर्मल स्कैनिंग, सैनिटाइजर और कोविड 19 के नियमों का पालन करना होगा। पहले शादी कार्यक्रम में 50 और अंतिम संस्कार में केवल 20 लोगों को उपस्थित रहने की अनुमति थी। मुख्य निर्देशों की बात करें तो सिनेमा हॉल, स्विमिंग पूल, अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें अभी बंद रहेंगी। कुछ विशेष मामलों में उड़ानों की इजाज़त होगी। 30 सितंबर तक स्कूल, कॉलेज, कोचिंग संस्थान बंद रहेंगे। 21 सितंबर से पैच 21 सितंबर 2020 से ओपन एयर थिएटर को खोलने की अनुमति होगी। कंटेनमेंट जोन से बाहर कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक के छात्र अपने परिवार की सहमति के बाद शिक्षकों से मिलने स्कूल जा सकेंगे। रेलवे के पैसेंजर्स ट्रेन अभी बंद रहेंगी, केवल चुनिंदा ट्रेनों को चलने की इजाज़त है। नई गाइडलाइन में यह भी कहा गया है कि केंद्र सरकार के इजाज़त के बिना कोई भी राज्य में अलग से लॉकडाउन नहीं लगा सकती है। दिशा निर्देशों में कहा गया है कि राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की सरकारें केंद्र सरकार से बातचीत कंटेनमेंट जोन को छोड़कर किसी भी स्थानीय स्तर पर नहीं लगाएँगे। कंटेनमेंट जोन में 30 सितंबर तक लॉकडाउन का सख्ती से पालन किया जाएगा। बता दें कि यूपी सहित कई राज्यों में वीकेंड पर लॉकडाउन होता है। एक दूसरे राज्य में आने जाने पर कोई रोक नहीं होगी। यहाँ तक कि किसी को भी देश में कहीं भी आने जाने के लिए अलग से अनुमति नहीं लेनी होगी। सभी को सोशल डिस्टेंसिंग रखनी होगी। गृह मंत्रालय गाइडलाइन के पालन पर खुद नज़र रखेगी।